Hare Krishna. Raksha Bandhan Bhagavad-Gita perspective. Raksha Bandhan ये भारत में एक बहुत ही मधुर और सुंदर उत्सव है, इसमें एक बहन अपने भाई के हाथ में एक राखी बांधती है और वह जो बंधन है, भाई एक तरह से वादा करता है कि वह अपने बहन की रक्षा करेगा। अभी इस रक्षाबंधन उत्सव के कई उगम के कहानियां हैं, तो मैं उन कहानियों की ओर नहीं जाने वाला हूं। मैं Bhagavad-Gita की दृष्टि से इस उत्सव के जो प्रिंसिपल्स है उनका क्या सिग्निफिकेंस है, क्या महत्व है और Bhagavad-Gita की दृष्टि से क्या उसके महत्व को हम समझ सकते हैं, उसके बारे में हम देखेंगे। तो मैं तीन चीजों देखूंगा, तीन आर्स। पहला है रिमाइंडर। आज हम ऐसे जगत में रह रहे हैं कि जिसमें हम बहुत बिजी रहते हैं, अर्जेंट चीजें आते हैं और काफी ट्रिवियल चीजें आती है, ये करना है, वो करना है, वो करना है, और फिर ये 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 एंटरटेनमेंट आता है, ये सोशल मीडिया आता है, वो आता है। तो ऐसे इसमें हम भूल जाते हैं कि महत्वपूर्ण क्या है, और इसमें जो रिश्ते हैं और रिश्तों से जो स्नेह आनंद आता है, उसमें जो हमारी जिम्मेदारियां है, जिसमें जिसमें हमें संतुष्टि मिलती है, जीवन को सार्थकता मिलती है, उसको हम भूल जाते हैं। तो Bhagavad-Gita में बताया गया है अठारहवें अध्याय के तीसवें श्लोक में कि वह बुद्धि जो समझती है कि क्या उचित कार्य, कार्य करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, क्या अनुकूल, क्या अनुकूल है, क्या प्रतिकूल है, क्या व्यक्ति का कल्याण करेगा, क्या व्यक्ति के कल्याण से दूर ले जाएगा, ऐसी बुद्धि जो समझती है वो सात्विक बुद्धि है। तो ऐसे सात्विक बुद्धि से हम जो हमारे रिश्ते हैं उनको उनका महत्व समझ सकते हैं। और इसके लिए अगर समाज के पद्धति में, संस्कृति में अगर कोई त्योहार है, कोई उत्सव है जो हमें ये याद दिलाते हैं, तो वह बहुत ही अनुकूल है, वह हमारे सात्विक बुद्धि की वृद्धि कर सकते हैं। तो जो आजकल के समाज में संबंधों को कम मूल्य दिया जा रहा है, उनमें से जो, जो संबंध का काफी बार दुर्लक्ष्य हो जाता है वो है भाई बहन का संबंध। सब अपनी अपनी दुनिया में होते हैं, उसमें बिजी हो जाते हैं, और फिर ऐसे जब उत्सव होते हैं वो हमें याद दिलाते हैं कि जो महत्वपूर्ण चीजें हैं उनको हमें भी महत्व देना चाहिए। और दूसरा है रीइंफोर्सर, कि न केवल याद दिलाते हैं पर उसमें जो संबंध है उसकी ओर वृद्धि करते हैं। हृदय में स्नेह हो सकता, हो सकता है, पर जब उसको व्यक्त करते हैं हम तो फिर उसका, उसकी ओर वृद्धि होती है। इसलिए Bhagavad-Gita में बताया है कि हम भगवान की भक्ति भी कर रहे हैं तो अंतरंग स्मरण करना जरूरी है, पर उसके साथ साथ बाह्य कीर्तन, बाह्य उसका प्रकटीकरण करना भी जरूरी है। नौवें अध्याय के तीसरे श्लोक में वो अंतरंग स्मरण बताते हैं और बाह्य कीर्तन जो है चौथ-, चौदहवें श्लोक में, अगले श्लोक में बताते हैं। तो अभी भाई बहन का जो संबंध है और खास के जो Raksha Bandhana में बताया गया है, वह एक तरह से बताया है कि जो बहन है उसके संरक्षण के लिए बताया गया है। अभी Bhagavad-Gita के पहले अध्याय में भी अर्जुन खास करके अड़तीसवें उनतालीसवें श्लोकों में वह ये चिंता व्यक्त करते हैं कि किस तरह से जो अगर युद्ध हो जाएगा, युद्ध में विनाश हो जाएगा, तो समाज में जो वल्नरेबल सेक्शंस है, जैसे विभाग है जिनमें ख-, खतरा हो सकता है, उनका संरक्षण कौन करेगा? उनमें से है खास करके स्त्रियां। और Bhagavad-Gita में आगे तीसरे अध्याय के बीसवें श्लोक में भगवान कहते हैं कि हर व्यक्ति को लोक संग्रह में योगदान करना है, कि हमारी जो जिम्मेदारी है जिससे कि जो जगत चलता रहे, तो जगत हमारा जगत हो सकता है हमारा परिवार, हमारे संबंधी, तो उसमें जो जिम्मेदारी है वो करना हमें जरूरी है। तो आजकल के समाज में शायद स्त्रियों को लगेगा कि मैं तो, मेरी नौकरी है, मेरा ये है, वो, मुझे कोई संरक्षण की जरूरत नहीं है। तो एक तरह से संरक्षण शारीरिक ही नहीं है, वो मानसिक भी है, भावनात्मक स्तर पे है, आध्यात्मिक स्तर पे है, और अलग-अलग तरह से हम सबको एक तरह सपोर्ट की जरूरत होती है। और जो इस प्रकार का, इस प्रकार का जो उत्सव होता है, उससे जो स्नेह अंदर होता है वो बाहर आता है, प्रकट होता है, और उससे उसकी वृद्धि होती है, प्रकट होने का मौका मिलता है। और जब हम ऐसे उत्सव सहभागी होते हैं तो उससे उस संबंध का स्नेह है उसमें वृद्धि होती है। और आखिरी है रीडायरेक्टर। Bhagavad-Gita में बताया कि हर आकर्षक चीज जो इस भौतिक जगत में है वह भगवान का ही अंश है। यद यद विभूति मत्सत्वम श्रीमदूर्जितमेव वा तत्तदेवावगच्छत्वम मम तेजो अंश संभव। तो अभी भाई बहन का प्रेम है, स्नेह का लक-, संबंध है, वह भी एक तरह से मन को काफी आकर्षित करता है। तो यह भी एक भगवान की विभूति है। यह संबंध हमें याद दिला सकता है भगवान के साथ शाश्वत संबंध है उसके लिए, उसके साथ। तो जो भी स्नेह हम एक भाई बहन के संबंध में, अ, महसूस करते हैं, अनुभव करते हैं, वह एक तरह से एक बूंद के समान है। और भगवान का जो हमारे हमारे प्रति स्नेह है, भगवान के संबंध में जो हम प्रेम अनुभव कर सकते हैं, वो एक सागर के समान है। अभी भाई बहन के संबंध को एक बूंद कहकर उसको या उसकी, उसको कम नहीं बताया जा रहा है। यहाँ पे बताने का उद्देश्य है कि अगर इस बूंद से ही हमको इतनी संतुष्टि, इतना आनंद मिल सकता है, तो सागर से कितना मिलेगा। srimad bhagavatam के चौथे स्कंद में ध्रुव महाराज की कथा में ऐसे बताया गया कि जब ध्रुव ऐसी परेशानी में पड़ जाते हैं जहां से उनकी माँ उनको नहीं मदद कर सकती, तो माँ कहती है तुम विष्णु के पास जाओ। और मेरी जैसे माँ जिसमें जितना प्रेम करती है उस ऐसे लाखों गुना ज्यादा प्रेम करते हैं।
तो अभी वो ये नहीं कह रही है कि उसका प्रेम ये केवल एक माया मोह है, कि वो शून्य है। अगर शून्य होता तो शून्य को हम लाखों बार भी उसकी गिनती का उसको मल्टीप्लाई करते हैं तो फिर वो जीरो ही रह, शून्य ही रहेगा। तो माँ का प्रेम एक अपने बे-, बेटे के लिए सही है, सत्य है, और भगवान का जो प्रेम है सब जीवों के लिए वो परम सत्य है। जैसे भाई बहन का एक दूसरे के लिए प्रेम है वो सत्य है, और भगवान का जो प्रेम है हम सब के लिए वो परम सत्य है। तो जब हम भाई बहन का ये प्रेम का आदान प्रदान हो रहा है तो उसके साथ साथ अगर हम याद रखें कि वो भाई जो है वह भी भगवान का अंश है, बहन है वो भी भगवान के अंश है। ममैवांशो जीवलोके जीवभूता सनातना, पंद्रहवें अध्याय के सातवें श्लोक में भगवान बताते हैं। तो अगर ये स्मरण करते हैं तो एक दूसरे के संबंध हम पास में आएंगे, उसके साथ साथ हम भगवान के भी पास जा रहे हैं। प्रभुपाद जी ने जब ISKCON की स्थापना की तो उन्होंने एक उद्देश्य था कि हम सब एक लोगों को साथ, लोगों को साथ में ले आए, एक दूसरे के करीब और भगवान के करीब भी ले जाए। और इस तरह से अगर हमारे, हमें ऐसा हमारा भाग्य नहीं है कि हमें भाई या बहन का प्रेम है इसलिए हम इस, ऐसे संबंध, ऐसे उत्सव में सहभागी नहीं हो रहे हैं, तो भी हम इस याद कर सकते हैं कि भगवान हम सबके हृदय में है और भगवान का प्रेम हम सबके लिए हमेशा मौजूद है। तो जब हम भगवान के नामों का जप करते हैं, हमारा हाथ जप माला में डालते हैं और जप हमारे हाथ, जप की जो माला है हमारे हाथ में बांधते हैं, तो वह भी एक प्रकार का रक्षाबंधन ही है। उसमें हम भगवान से हमारा स्नेह, हमारे भक्ति या भक्ति की इच्छा हम प्रकट करते हैं और भगवान हमें संरक्षण देते हैं। भगवान ही हमारे परम संरक्षक है। भगवान आश्वासन देते हैं Bhagavad-Gita में, मच्चित्तः सर्वदुर्गाणि मत प्रसादात् तरिष्यसि। अगर आप मेरी चेतना में आ जाओगे तो सारी समस्याओं के परे मैं आप ले जाऊंगा। और इसी में ये भगवान से संबंध जो है उसको और वृद्धि करने में ही हमारा, अ, सारे उत्सवों का वही अंतिम उद्देश्य है। तो इस तरह से मैं याद दिलाना कि क्या महत्वपूर्ण है, हमें जो स्नेह है हृदय में उसको प्रकट करके जो हमारा कर्तव्य है संरक्षण करना, उसको और मजबूत बनाना, और हमें जो हमारा जगत में स्नेह होता है उससे भगवान की ओर स्नेह है उसकी भी स्मृति दिलाना, उसकी ओर प्रेरणा देना, ये तीनों दृष्टि से हम रिमाइंडर, रीइंफोर्सर, रिडायरेक्टर, ये Bhagavad-Gita की दृष्टि से Raksha Bandhan का महत्व देख सकते हैं। हरे Krishna.